हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आज हम बात करेंगे Samsung On8 के बारे में, जो कि एक अफोर्डेबल एंड्रॉयड फ़ोन है सैमसंग की तरफ से। और ये फ़ोन का अनाउंसमेंट हुआ है फ्लिपकार्ट डॉट कॉम पे और ये फ़ोन 2 अक्टूबर को मिलेगा फ्लिपकार्ट डॉट कॉम पे एक्सक्लूसिवली। तो On8 जो है एक नई सीरीज़ का फ़ोन है। ऑन सीरीज़ के अंदर ऑन सेवन और ऑन फाइव से बेहतर स्पेसिफिकेशन यहाँ पे दी गई हैं और थोड़ा सा लुक एंड फील जो है वो काफ़ी कुछ सैमसंग गैलेक्सी J7 2016 जैसी रखी गई है। हालांकि यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी में थोड़ा सा फ़र्क है और हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन में भी थोड़ा फ़र्क आया है। तो बात करेंगे हम On8 के बारे में इस वीडियो में। ये वीडियो कोई Review वीडियो नहीं है, ये एक फर्स्ट ओपिनियन वीडियो है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या स्पेसिफिकेशन जो है On8 में आ रही हैं और इस प्राइस के हिसाब से क्या इस फ़ोन में अच्छा है और क्या बुरा है ओपिनियन के हिसाब से। Samsung On8 की बिल्ड क्वालिटी की अगर हम बात करें तो बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से ये फ़ोन बिल्कुल J7 2016 जैसा दिखता है। इसमें आपको मेटल एजेस मिलती हैं और पीछे की तरफ मिलता है एक प्लास्टिक का back cover. Overall look and feel और बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से सैमसंग On5 काफ़ी बढ़िया दिख रहा है और एक बेटर वर्जन है जो कि J7 आपने 2016 मॉडल सैमसंग की तरफ से देख रखा है। फ्रंट में जो आपको यहाँ पे डिस्प्ले मिलता है 5.5 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है। तो फुल एच डी डिस्प्ले आपको इसमें मिलता है 5.5 इंच का, जो कि एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, यानी कि काफ़ी कलरफुल व्यूइंग एंगल्स के साथ, काफ़ी अच्छे व्यूइंग एंगल्स के साथ और काफ़ी कलरफुल डिस्प्ले इस फ़ोन का होने वाला है। साथ ही साथ अगर हम रैम की बात करें तो इस फ़ोन में आपको तीन जी बी की रैम मिलेगी और साथ में मिलेगी तैंतीस सौ एम एच की बैटरी, जो कि बहुत अच्छी बात है। ओवरऑल प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो ये फ़ोन सोलह हज़ार रुपये का है और सोलह हज़ार रुपये में आपको इसमें थ्री जी बी रैम और तैंतीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है। साथ ही साथ इस फ़ोन के अंदर आपको सिक्सटीन जी बी की इंटरनल स्टोरेज भी मिलती है और इसमें एस डी कार्ड का सपोर्ट भी दिया गया है। अगर हम बाकी चीज़ों की बात करें तो इस फ़ोन की थिकनेस तकरीबन 7.8 मिलीमीटर है। साथ ही साथ इस फ़ोन के अंदर आपको 13 मेगापिक्सल का ऑटो फोकस कैमरा रियर में मिलता है और आपको मिलता है 5 मेगापिक्सल का फिक्स फोकस फ्रंट कैमरा। अगर हम अपर्चर की बात करें तो दोनों ही कैमरा का अपर्चर एफ वन डॉट नाइन है, जो कि अच्छी बात है। तो लो लाइट में आपको अच्छी फोटोज मिल सकती हैं। साथ ही साथ फ्रंट कैमरा में जो आपको 5 मेगापिक्सल का मिलता है उसके साथ आपको एलईडी फ्लैश भी दिया गया है, यानी कि आप फ्रंट कैमरा से जब भी फोटोज लेंगे डार्क लाइट में तो आप फ्लैश का यूज़ कर सकते हैं और बेहतर सेल्फीज क्लिक कर सकते हैं। बात करते हैं इसकी बाकी और स्पेसिफिकेशन, जैसे कि इसमें आपको फोर जी का सपोर्ट है, वॉइस ओवर एल टी का सपोर्ट भी दिया गया है और इसी फ़ोन के अंदर आपको ऑक्टा कोर सीपीयू मिलता है जो कि 1.6 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है, जो कि अच्छी बात है। साथ ही साथ इसमें एंड्रॉयड का लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉयड 6.0 भी दिया गया है, जो कि अच्छी बात है। अगर हम सेंसर्स की बात करें तो सेंसर जो इन्फॉर्मेशन दी गई है वो है कि इसके अंदर एक्सेलरोमीटर सेंसर है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर है, हॉल सेंसर है, लेकिन हो सकता है कि इसमें जायरोस्कोप सेंसर ना हो, जैसा कि हमने पहले भी देखा है सैमसंग जे सीरीज़ के फ़ोन में। Samsung On8 बहुत जल्दी सेल पे भी आ जाएगा। दो तारीख को यानी कि दो अक्टूबर को फ्लिपकार्ट पे इस फ़ोन की सेल है और वहां पे जाके आप इसे खरीद सकते हैं। आपको इस फ़ोन को खरीदने के लिए पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये देने होंगे, जो कि तकरीबन उतनी ही प्राइस है जो आपको सैमसंग गैलेक्सी J7 2016 के लिए देनी पड़ती थी। लेकिन अब यहाँ पे आपको ज़्यादा रैम और फुल एच डी डिस्प्ले जो है इसमें मिल जाएगा। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड क्वालिटी दोनों ही फ़ोन की बढ़िया है और दोनों ही फ़ोन काफ़ी कुछ एक जैसे ही लगते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा फ़र्क है डिज़ाइन में और वो थोड़ा सा फ़र्क हम तब आपको बताएंगे जब इन दोनों फ़ोन्स को हम कंपेयर करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबाइए जो आपको वीडियो के नीचे मिलेगा। अगर आपको इस तरह के वीडियोस और देखने हैं तो Subscribe बटन दबाइए, वो भी आपको वीडियो के नीचे मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।